इंसाइट टॉक्स में आपका स्वागत है। इसमें हम ऐसी शक्सियत से रूपरू होंगे, जिन्होंने समाज में एक आयाम स्थापित किया है, दूसरों को इंस्पायर किया है। आज के इस एपिसोड में हम मिलने वाले हैं संजना से जो कि एक टांसजेंडर हैं। इनके संगर्ष की गाथा, किस मल्ती में ये रहती हैं, आसपडोस का उनके साथ कैसा व्यावहार है। और अपनी कम्यूनिटी के लिए जो संगर्ष इन्होंने किया है और आज जिस मन्जिल पर वो हैं, उस बारे में हम आज उनसे चर्चा करेंगे। आईए मिलते हैं संगर्ष से। तो संजना, ट्रांसजेंडर का एक जीवन होता है, बड़ा संगर्ष पूल्ड रहता हूँ, तो हमें थोड़ा सा बताओ कि आज आज आप एक बहुत अच्छे मकाम पर हो, आपका एक जाना पेचाना वेखते तो हैं, तो बाल्लेवस्था के बारे में आप थोड़ा सा अप प्रांसजेंडर के बात करते हैं, अगर हम जैसे लोगों के लिए हम बात करते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा एक बच्पना और बच्पन से लेके किसोर अवस्था में, कुछ अलग तरह से हमारे साथ में एक व्याभार होता है, लोगों की तरफ से, क्योंकि जब हम जैसे बड़े होते हैं, तो बड़े होने के बाद में, क्योंकि हमें उस समय तो पता नहीं होता है, जब बच्चे होते हैं, कि हमारा जो व्याभार है वो कैसा है, हम लड़कियों की तरह कर रहे हैं, लड़के की तरह कर रहे हैं, क्योंकि इन चीजों से हम बहुत अलग होते हैं, कि अगर हम अपनी पहचान के बारे में कहें, तो हमें खुद अपनी पहचान पता नहीं होती है, लेकिन जब हम लोग थूड़ा सा किसूर अवस्ता में आते हैं, और लोगों की तरफ से कुछ इस तरह का हमारे पास में एक आता है, कि लोग हमें कुछ कसिंदे कस रहे हैं, कि ये लड़का है, लड़कियों की तरह रहे रहा है, किस तरीके से कर रहा है, इसकी हरकते देखो, तो उस समय हम लोगों को यह अइसास होता है, कि शायद हम आम लोगों से थोड़ा सा अलग हैं, और शायद हम लोग एक अलग ही श्रिणी में आते हैं तो बाल लियावस्था में जितने भी अगर हमारे जिसे लोग हैं तो कहीं ना कहीं उनको यह सारी चीजों का सामना करना पड़ता है क्योंकि भेदभाव की बात करते हैं साइद वहीं से एक हमारे भेदभाव सुरू होता है और हम लोग अलग सामाज के मुक्यधारा से हटके अलग धारा में चले जाते हैं तो कब वो समय था या वो उम्र थी जब आपको ऐसा लगा कि नहीं मैं कुछ डिफरेंट हूँ या कोई ऐसा इंसिदेंट आप गता पाएं एक में पर्टिकुलर एक चीछ पे तो मुझे याद नहीं है लेकिन ऐसी बहुत सारी चीजे हैं लेकिन एक छोटी सी घटना हुई थी जब मुझे लगा था कि शायद मैं डिफरेंट हूँ उसकी मैं बएक छोटे में मेंसे 10-11 स lange अंए उमार रही होगी और उस समय शायद मेरे खेल से समझ आई जाती है तो कुछ इस तरह का होता है हम लोग जागरण में गये जागरण में जानेगे वाद में वहां टूपटो पटा डालने के बाद में थोड़ा सा जो है क्योंकि एक पार्डि लिंग्वेज या रहान से जो था वह लड़की तरह था तो इसको देखकर लोगों में पता नहीं क्य क्या अभाव आया क्या नहीं उस दिन के वासे लेडी करके चड़ाने लगे और मुझे मतलब कथक कर ली इस तरीके से मतलब करते थे लड़की है ये तो वो सारी चीज जो हैना मुझे बहुत अपने आप में अलग महसूस करती थी तो कहीं ना कहीं वो सारी चीजे मेरे तक बाहर हूँ या अकेले में हूँ इस तरीके से मतलब अपने आपको अकेले पन में ज्यादा सेफ महसूस करती थी तो यह सारी चीजे मुझे लगता है कि जो हमारे जिसे लोग हैं जो हमारे सांती हैं ट्रांजेंडर कमिटी में अमूमन सबसे ज्यादा उन लोगों को यह सारी चीज़ें फेस करना पड़ती है, यही बहुत सारी इसी घटनाएं हैं, और जो होती हैं सभी के जीवन में, जो कहीं न कहीं हम लोगों को बहुत ज्यादा विचलित कर देती हैं, या मांसिक रूप सागात पहुचाती हैं, जिस चीज आने से हैं ममी पापा हैं, बाई बेन हैं, तो उन्होंने भी उस चीज़ चीज को महसुस की, तो क्या उनके तरफ से कोई बदे च्याज परिवर्तन ओश्वार में कुछ परिफांया आसा था क्या मैं जब छोटी थी मतलब 10-11 साल की उस समय जो मेरा रहा है बच्छपन से ही कुकिंग का मतलब खाना वाना बनाना ये सारी चीजे मम्मी को देखती रहती थी मैं और मम्मी को देखते हूँ जब बहुत अच्छा लगता था क्यों ड्रेस अब बगरा भी सब वही करना है साडी पहनना है बेहन को देखे सूट पहनना है और खाना वाना बनाना है तो ये सारी चीजे जब रहती थी तो मम्मी उस समय तो नहीं बोलती थी मुझे या कभी ऐसा पहले फ्रौप चीजे लोगों से घर्वालों की तरब सिखाएते आएं कि अपके लड़के को समझा कि रखा करो ना कियसा है लडिकियों की तरह हरकते करता है वही जड़े उठाके ले जाएंगे इसको इसकी हरकते सुधार हो ये किस तरीके से हैं तब जाकर घ़र से प्रे जो आसपास के लोग हैं, वो सबसे जादा भूमी का निभाते हैं, इस चीज को पयादा करने में भेदबाओं, या फिर हमारे साथ में जो घटना है करती हमारे साथ में अत्याचार, या मैंटली हमारे साथ में इस सारी चीज़े होती, तो मुझे लग रहा है, ये सामाज के द इवार भी दवाब में आकर जबर्दस्ती डिस्क्रिमिनेशन जो होता है या फिर उनके पर दवाब बनाता है कि तुम ऐसे नहीं ऐसे रहो क्योंकि यह शायद चीजे मेंने फेस करी हैं और फिर वहीं से जो है अमारे साथ में भैदवाओं घर से सुरू होता है तो संजना बहुत संगर्ष के बाद परिवार मित्रों का की डिस्क्रिमिनेशन को भी हम लोगों ने सहा आपने और उसके बाद एक एक एक्टिविस्ट के रूप में आपने अपको स्टेबलिश किया तो वो कौन सा दौर था कैसा वो समय था जब आपने एक एक्टिविस्ट क कम्यूनिटी और जो दूसरी अधर कम्यूनिटी से उनको उनके उत्थान के लिए बहुत आपने काम किया तो वो एरा कैसा था कैसे आप एक सोशल एक्टिविस्ट के रूप में आए यहां पर अगर हम कुछ भी जीवन में सफलता पाते हैं तो कहीं ना कहीं अपने जीवन म में कुछ छोटी सी ओगटन जिसको हम जादा अपने दिमाग में ले लेते हैं तो कहीं न कहीं वो चीज जो है एक चिंगारी के रूप में काम करती है और आगे चलकर शायद मेरी खायल से वो घटना पूरे जीवन को बदल देती तो शायद मेरे-खायलसे मेरे जीवन में तो ज़से परिवार सुमाज के नहीं कि नहीं के बाद में आ नीने के बाद में NGO से जुड़ टो या दो हम साथ हे ईग्या तो मत शाइड मेले बहुम्हारे कि नहीं होई क्योंकि बहुत सारी चीजे जो है में वहां पर अड्यस्स नहीं कर पा रही थी लेकिन समय समय पर काउंसलिंग समय पर समय पर जो है गाइडेंस मिला तो उसके वाद जो है क्यों मोटिवेशन लेबल बढ़ा वो भी स्टाफ के लोगों द्वारा बढ़ा है गया खासकर आपन मैं वाला लेकिन आपने कितना मुझे समय समय पर काउंसलिंग कर रहा हैं उससमय आपने मुझे समहला और मैरा माह집 दृष Singh किया मतलब है कि हम किसी भी चीज को चमतकारी की रूप से तो नहीं लेकिन आप सब्दों का कि昨ह शब्दों मेरी आमानस्तीक स्था मजबूथ किंNow जो शायद आज इस लेवल पर मुझे लाके खड़ा करता है तो कहीं न कहीं ये सारी चीज़े होती हैं और जब NGO से जुड़े, NGO से जुड़ने के बाद में बहुत सारी चीज़े होई, बहुत सारी चीज़े सीखने को मिली और एक नई उमीद और एक नया जीवन होता है मेरी ख्याल से मेरा वहाँ से सुरू हुआ, तो उससा में लगा कि जो मेरे साथ में हुआ, अब वो मेरी कमिटी के साथ में ना हो, मेरी युवा पीडी के साथ में ना हो, और किसी भी संजना को घर ना छोड़ना पड़े, और उसको वाले अवस्ता होसे लेकर युवा अवस्ता तो यहीं से जो है मेरे दिमाग में सारी चीजे चल ली इसके लिए प्रयास किया और कहीं न कहीं वहाँ पर आप जैसे लोगों ने एक्सेप करना जब मुझे शुरू किया तो कहीं न कहीं हमें भी एक अत्म विश्वास बढ़ा और इन चीजों में अगर जो भी improvement आया है जो भी अगर मैंने आज अचीब किया है तो वो कहते हैं एक हाथ से ताली नहीं बचती है उसके अंदर अगर किसी का योगदान होता है तो आप जैसे लोगों का योगदान होता है उसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ क्योंकि अगर जब तक आप जैसे लोग नहीं समाज जैसे तो मुझे नहीं लगता है कि हमारे जैसे लोग आगे बड़ पाएंगे क्योंकि यह वह समाज वह परिवारा नहीं दूसरी तरफ आप जैसे लोग भी हैं जो एक सब्करते है और मोटी वेट करते ह मद्धिवेट करते हैं कहीं अकई आगे बढ़ाते कभीा है एक community based organization उसका शाय पहला मध्यप्रदेश का community based organization था जो आपने शुडवात की तो कैसा लगता है जब मध्यप्रदेश में काम किया संगर्शों के बाद फिराप उत्रखंड में भी आपने मैपिंग करें मध्यप्रदेश में अपने मैपिंग करें शाय राजिस्थान तो वो कैसा लगा आपको कि मद्रप्रदेश के बाहर भी क्या कम्यूनिटी का एक्जिस्टेंस है आपको वो सम्मान मिला आपको लोगों एक्सेप्ट किया वहां पर भी काम करने में आपने कैसा अनुभाब किया अनुभाब बहुत अच्छा रहा है मेरा मतलब अगर जी कहूँ कि कुछ खटा कुछ मीठा अनुभाब या मेरी घ्रप्रदेश के काम से ही आता है और जब हम काम करते हैं तो अनुभाब स्वभाबी के मिलना है तो जब बहार बहार डिस्टिक से हटकर स्टेट में हम लोग ज तो हमारे काम में थोड़ा सा एक गति आती है तो कहीं न कहीं यह सारी चीज फिरा हमाले चुनोती से कम नहीं थी कि एक नए रूप में ट्रांस जडर कमिटी जाब के लिए बात कर रहे हैं वह सामाज में कुछ पहार पह्चान के लिए तो इसमें वह में अग्रांट धिकतो तो बहुत अच्छे तरीक से कि हमारे जिसे लोग जो हैं, उनकी मानसिक ता जो हैं, वही है पुरानी रूणी वादी परमपराओं को हम एकदम से नहीं बदल सकते हैं, लेकिन उन परमपराओं के साथ में हम बहुत कुछ बदल सकते हैं, तो इसी को लेके थोड़ा सा एक प्र पूची ले रहे हैं और वो अपने अपने स्टेट में अपने डिस्टिक में कहीं ना कहीं, एक अच्छा काम के मध्यम से एक अच्छी चबी बनाते हैं, उस आमाज के मुक्विधारा से जुड़ रहे हैं। आपको बुलाया और आप उस टॉक शो में गए और आपका वहां पे सम्मान हुआ, वो कैसा अनभा हो था, क्या फिलिंग्स थी जब आप उसको रिलेट करते हैं कि कहां से हमने शुरू किया था और आज कहां महानायक ने हमें आमंदृत किया है। लाइप प्रुगाम है और उसके अंदर मुझे सैनिटेशन चेंपियन बुलाया गया है, जहां चाहुदा स्टेट को स्लेक्ट किया गया था, मध्य प्रदेश से मेरा नाम गया था। तो उस समय तो मैं शायद खुद पर विश्वास नहीं कर पा रही थी और उस समय शायद मुझे लग रहा था जब मैं उनके बाज्यू में बेटी और इंटेव्यू चल रहा था हमारा। कि अपने आपको में एकदम नोच के देखा था कि मतलब बहुत मेरे लिए शौकिंग वाली बात है कि बचन सा मुझे सबाल पूछ रहे हैं कि कहां से कैसा सुरुआत हुआ तो ले देखे अगर आज मैं सूचती हूँ वह एक अनवभ मेरा बहुत ही अच्छा रहा था एक ज दर्शक आपके सही हो तो आप दुनिया में वह सब चीजे अचीव कर सकते हैं कोहीं भी बड़ी बात नहीं है क्योंकि बच्चन साब भी आज हमारे और आप येसे लोगों के बीच से ही बच्चन साब बने हैं तो कहीं ना कहीं हमारे कर्म जो हैं वह समाज के हित में राष् समुदाए के लिए सोचें तो बेशक वह समुदाए के लोग आपको इस दिन सलिबिटी बना देंगे जिससे आप लोग ने मुझे बनाया है इसके लिए थैंक्स एक पूरे संगर्ष्म जीवन के बाद एक एक्टिविस्ट बनने के बाद एक जो आपको सबसे अच्छा बड़ा ओधा मिला है कि मद्यपरदेश की पहली ट्रांसजेंडर जिसको सरकारी नौकरी मिली है तो कैसा फिल होता है कैसी लाइफ है एक गौर्मेंट जॉब में रह एक फ्लाइट में रह रही है सोसाइटी के साथ बीच में अडोस पडोस है आपका तो वो पूरा जो एरा है उसमें कैसा मैसुस करते हैं सबसे पहले तो जॉब की तो मैं बात कहूं तो जॉब में क्योंकि कहीं पर भी कोई अगर हम जैसे लोग का इंटर होते हैं जा हम इनी बात कहूं तो आज में 16-17 साल हो गए हैं सोशल वर्क और यहां जॉब में आते हुए क्योंकि आज मैं जो देख रही हूं कि अगर सो में से दस लोग हमें एक्सेप्ट कर रहे हैं तो नभी लोग नहीं कर रहे हैं कहीं ना कहीं वो असमजस की स्तिती में हैं तो इसमें अब थोड़ा समय लगेगा और रही मेरे जॉब की बात जॉब में भी जब में पहली बार गई थी जब में नियुक्त हुई थी उसके बाद में तो वहां के लोग भी थोड़ा सा अंकमफर्टेवल थे उन लोगों को बात करने में डर लगता था कहीं ना कहीं लगता था कि कौन है क्या है मतलब बहुत सारी चीजे जो निकल के आई मेरे सामने के लगता था उनको के पता नहीं transgender है किनर है किस तरीके से व्याभाहर किस तरह का आचरण होगा कहीं ऐसा नहों यहां पर तो यह सारी चीजे होती है और अमुमन मतलब सवभाविक है क्योंकि मतलब सही बात है क्योंकि हमारी नहीं हार समाज में कोई न कोई ऐसे लोग हैं जो पूरे समाज को रिपरेजंट करते हैं तो कहीं नहीं हम domest今 रहा रही हूँ तो शायद मैं ने जो काम किए हैं और जोaning society और कई माध्यम से सोचल मीडिया के माध्यम से हैं और कई इंटर्व्यूस के माध्यम से लोगों के बीच में लोग प्रिया बनी हूं तो कुछ लोग मुझे जानते हैं तो एक अलग सा वीए होता मेरे लिए respectful बहुत सम्मान हुता है बहुत से लोग जानते हैं तो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है कि अगर 2 लोग मेरे अपमान कर रहा है तो एक तो मुझे रिस्पेक्क कर रहा है तो मुझे पर फोकस करती हूँ और यही मेरा लक्ष है कि कहीं अगर मुझे 10 ल अपने आप में सोच में थोड़ा सा बदलाब लाता है और कहीं ना कहीं एक अच्छी अनूभूती होती है कि जाने दो क्योंकि परीबार में भी यहीं सारी चीज़ी होती है अगर बहन एकसेप किया तो भाई नहीं कर रहा है तो हम सबसे ज़्यादा बहन से क्लोज होते हैं त तो मुझे लगता है कि आप बहुत अपने आपको प्रसंद महसूस करेंगे प्रसंद रहेंगे और दूसरे लोगों को भी आप प्रसंदा देंगे तो यह मेरा जॉप का है कहीं कभी हो मैं एक फिस चीज़ को रखती हूं को जाने दो कि कि जब मैं बाहर निकलती हूं तो साथ में ज़्यादा अच्छा करती हूँ कि शायद कहीं न कहीं उन मैं से ही कुछ लोग दूसरों का अच्छा संदेज दें और वो ही हमारे बीच के लोग होते हैं जो एक गलत और सही तो बहतर यह कि हम सही बने रहें और अपना व्याभार कुषल बनाएं मैं सभी समूदायक की लिए बोलूगी कि इंदर समुदायक क्योंकि कहीं न कहीं हर वर्ग में देखें हैं-वर्ग हो और वर्ग पूरूस वर्ग हो चाहिक इंदर हो कहीं न कहीं आप देखेंगे कि negative thoughts के लोग मिलते हैं तो ऐसे लोग नें कि हमें ऐसे लोगों के बीच में बैठें तो ज्यादा अच्छा है और अपने काम पर फोकस करें और जो हम काम कर रहे हैं उस पर ज्यादा रूची लें तो मेरी ख्याल थे शायद हम इन चीजों से जब हटते हैं तो अप एक लग नई पहचान में और अच्छी जगा पर स्थ आपित हो जाते हैं एक ट्रांसजेंडर के जीवन के एक और बहुत महपून पहलू होता है या एक शन होता है जब वो उसका जीवन साथी हो और जीवन साथी के साथ आपने समय बिताया और अब आप एक परिवार में एक फैमिली की तरह साथ में रहते हैं तो बहुत कम ट्र या यह एक प्रकार की उपलब्दी है उपर वाले की नियामत है तो वो अप कैसा अन्बाव लगता जब आप एक अपने जीवन साथी के साथ मल्टी में दूसरे सुसाइटी के साथ आप रहते हैं और किस तरह से वो आपकी केर हुई समाज ने घर वालों ने दोस्तों ने जब आपको आपका परित्याग किया या आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया उस वक्त उस वेक्ती ने आपको संभाला और आप जीवन साथी के रोप में रह रहे हैं वो कैसा अनुभाव है मेरे लिए तो सरी चमतकार से कम नहीं है क्योंकि शायद आज हमें 15 साल हो गए हैं और जिस सोसाइटी में मैं रह रही हूँ और जिस समान के साथ मैं जो एक बहुत समानी जीवन जी रही हूँ एक ग्रहस्त जीवन जो कहूं मैं के हाउस वाइफ की तरह और मैं बहुत अच् पार्टनर ने मेरे जीवन साथी की रूप में जो आएं अम उन वैसे किनरों में शादी तो नहीं होती है लेकिन एक लाइफ पार्टनर बहुत जरूरी होता है जो हमारी भावनाओं को समझे जो हमारी सुख दुख में हो क्योंकि ये तो शायद मेरी ख्याल से एक पसू पक इतने अच्छे तरीके से रहे पा रही हूं तो उनका सबसे बड़ा योगदान है क्योंकि शायद हमारे किनर समूदाय में कभी भी किसी को ऐसे क्योंकि आपने देखा होगा कि कहीं पर अगर कोई लड़की या लड़का के लिए रहें तो रेंट पे देते नहीं है तो यहा पर अंच्छल से वहां पर ऊसम्मान मझे बहुत डबल मिलता है एक एक मिलती है और लोगो की सोच भी थोड़ी बदलती है और यहां हлекानद और काफि मेरा सायोग करते हैं जगह और कभी में टूर जाती हूँ, कभी कुछ होता है, तो सभालते हैं, और कहीं न कहीं, अगर मैं ये कहुँ कि, मैं एक बहुत अलग लाइफ जी रहे हूँ, तो उसमें एक जो कहते हैं, कि गाड़ी के दो पई हैं, अगर उसमें एक बी अगर पंचर हो जाए हवा कम होती तो गाड़ी सही नहीं चलती है तो कहीं न कहीं इनका बहुत बड़ा योगदान है तो उनको मैं बहुत थैंक्स और उपरवाले को भी कि इतना अच्छा पार्टनर इतना अच्छा जीवन साथ ही दिया जो आज मेरे जीवन को सुचारू चलती हितना यूज साथ ही तोड़ा।